तो गाइस चैन जो है कटर कटर की सौंड कर रहे हैं जब हम चैन को टाइट कर देते हैं तब भी कटर कटर करती है तो गाइस हम इस प्रोग्लम को कैसे सौट आउट करेंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से वह आप देखिए सबसे पहला काम करना क्या है हम इस गरारी को उल्टा कर देंगे आप यहां पर देखिए इस तरीके से गरारी थी और इसके किनारे हिस्से से जो है न इसक्रेच आया हुआ है तो गाइस आपको ज्यादे कुछ नहीं करना है अगर आप नया लगाते हैं तो काफी अच्छा है अगर आप इसको नया नहीं लगाते हैं तो गाइस सिर्फ इसको इस तरीके से उल्टा कर देना है और आपको क्या करना है यहाँ पर थोड़ासा वेल डाल देना है ये तो ग्रीश डाल देना है जिससे क्या होगा प्रोग्लम सौट आउट हो जाएगा सिर्फ हम इसको उल्टा कर देगे और उल्टा करके इसे अब हम लगाएंगे हमनें क्या-क्या इस गरारी को सीर्फ फिलड दिया अच्छी तरीके से टाइट करने के बाद अफ यहाँ पर हम थोड़ासा वेल डालेंगे तो गाइस यहाँ पर वेल डालना है इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा वेल डाल देना है तो गाइस अब देखिए जरास अभी कट-कट की सौंड नहीं करेगी इतना स्मूथ हो गई तो जब भी गाइस अगर आपका चैन कट-कट की सौंड करे तो यह ट्रीक इस्तमाल करें और अपनी बाइक का सौंड लेस प्रोग्लम को सौट आउट करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना चैनल पर निव हो तो सस्क्राइब कर देना नेस्ट वीडियो में मिल आपकी के साथ जब तक लिए थैंक्स बाइबार